दोस्तों, हाल ही के सालों में जिस तरीके से इंडियन आर्म फोर्सेस के द्वारा अपने तेज गति से मॉडर्नाइजेशन किया जा रहा है, उससे Pakistan तो क्या चाइना भी घबराया हुआ है। पर चाइना का अगर बात को देखा जाए तो चाइना उसे कैचअप कर सकता है और चाइना के पास आर्थिक शक्ति के साथ साथ हथियारों को बनाने का भी समर्थ है। पर अगर Pakistan के मामले को देखा जाए तो जिस तरीके से Pakistan के आर्थिक स्थिति का हालत है और जैसे Pakistan को कुछ बिलियन डॉलरों के लिए अन्य देशों के सामने हाथ फैलाना पड़ रहा है, उससे Pakistan का चिंता अब और बढ़ गया है। पर रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि एक तरफ जहां पे Pakistan वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के सामने अपने घर चलाने के लिए भीख मांग रहा है, तो वहीं पे इंडियन आर्म फोर्सेस के मॉडर्नाइजेशन को भी काउंटर करने के लिए अपने Tank fleet को मॉडर्नाइज कर रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे भारत के t90 tank और अन्य टैंकों के मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम को देखते हुए Pakistan के अंदर डर फैला हुआ है और Pakistan अब इस डर से चाइना और अन्य देशों की मदद लेकर अपने Tank fleet को मॉडर्नाइज करना चाहता है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, रिपोर्टों में अब बताया जा रहा है कि Pakistani Army के द्वारा अर्जेंट बेसिस पे अपने Tank फोर्सेस को मॉडर्नाइज किया जा रहा है ताकि भारत के मेन बैटल Tank t90 का सामना कर सके। और इस मॉडर्नाइजेशन में Pakistan की तरफ से चाइना का मदद लिया जा रहा है और रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि हाल ही में चाइना के द्वारा निर्माण किया हुआ कुछ Tank Pakistan के हवाले भी किया गया है। जबकि कई सारे अन्य रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि Pakistan अपने देश में फलने फूलने वाले इन आतंकी ग्रुपों के कारण अपने मॉडर्नाइजेशन के प्रोग्राम को सही तरीके से आगे भी नहीं बढ़ा पा रहा है और अब Pakistan जिन आतंकी ग्रुपों को पाल के अन्य देशों को परेशान करने का सोच विचार रखा था, वही अब Pakistani Army और Pakistan के पूरा का पूरा देश के लिए ही खतरा का कारण बन चुका है। DefenseNews के रिपोर्ट के मुताबिक ये जो Pakistan के अंदर बढ़ते हुए आतंकी गतिविधि है या फिर extremist ग्रुप है, इनके कारण Pakistan को आतंकी विरोधी लड़ाई में ही अपने ध्यान को केंद्रित रखना पड़ रहा है। इवन इसके अलावा पिछले साल के पैंडेमिक और Pakistan के इकोनॉमिकल क्राइसिस और जर्जर इकोनॉमिक हालत के वजह से भी Pakistan सही तरीके से अपने मॉडर्नाइजेशन को कर नहीं पा रहा है। पर दोस्तों, DefenseNews के ये रिपोर्ट एक हद में जहां पे सही है तो वहीं पे Pakistan के ऐसे सिचुएशन के पीछे कारण भी एकमात्र Pakistan ही है। दोस्तों, कोई भी देश Pakistan को ये नहीं कहा था कि वो अपने देश के अंदर अन्य देशों को अस्थिर करने के लिए आतंकी ग्रुपों को बढ़ावा दे और आतंकी ग्रुपों को इतना सर चढ़ा ले कि वो बाद में खुद के ही दुश्मन बन जाए। इवन दोस्तों, इतने बड़े बड़े क्राइसिस के बावजूद भी अगर देखा जाए तो Pakistan अभी भी उन्हीं रणनीतियों के तहत आगे बढ़ रहा है। एग्जाम्पल के रूप में अगर मुशर्रफ के दौर को देख लिया जाए तो अब मुशर्रफ के दौर को गलत ठहराया जाता है क्योंकि मुशर्रफ द्वारा अफगानिस्तान के मामले में हस्तक्षेप किया गया था, जबकि वही हस्तक्षेप अब कमर जावेद बाजवा के दौर पे भी किया जा रहा है और इसे अब सही ठहराया जा रहा है। पर दोस्तों, इस तरीके के मुद्दों को अगर छोड़ दिया जाए तो फिलहाल Pakistan चारों तरफ से ऐसे घिर चुका है कि Pakistan को अपने देश के अंदर फूलने फलने वाले आतंकियों से शुरू करके अपने समर्थन से अफगानिस्तान के अंदर बनाया हुआ आतंकी सरकार के भी सामना करना पड़ सकता है। और दोस्तों, इस तरीके के चुनौतियों को देखते हुए ही Pakistan के द्वारा आर्म फोर्सेस के खास करके टैंकों के मॉडर्नाइजेशन के प्रोग्राम को फिर से एक बार महत्व दिया गया। पर पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक जितने भी Pakistan Modernize कर रहा है उसका एकमात्र केंद्र बिंदु भारत है और Pakistan अपने आप को भारत के लिए तैयार करना चाहता है। तो इतिहास को अगर देखा जाए तो अब तक भारत और Pakistan के बीच में करीबन चार लड़ाई हो चुका है, जिनमें इंडिपेंडेंट के तुरंत बाद ही कश्मीर को लेकर लड़ाई से शुरू करके 1965, 1971 और कारगिल के लड़ाई तक शामिल है। पर उस जमाने से अगर हटके आज के जमाने में आ जाया जाए तो तब भी भारत ताकतवर था और आज भी ताकतवर है, लेकिन आज के भारत का ताकत तब के भारत के ताकत की तुलना में कई गुना अधिक बढ़ चुका है। और दोस्तों ये भी एक कारण है जो आए दिन Pakistan को डिप्रेशन का शिकार बना रहा है। भारत के अगर करंट फ्लीट को देखा जाए तो भारत के पास T ninety Bhishma, T seventy two और अर्जुन जैसे बेहतरीन Tank है, जबकि भारत के द्वारा और भी बड़े मात्रा में एडवांस T ninety S M जैसे टैंकों को खरीदा जा रहा है और T seventy two M one टैंकों को अपग्रेड किया जा रहा है। हाल ही में भारत के द्वारा अर्जुन टैंकों के अपग्रेडेड वर्जन मतलब अर्जुन मार्क वन ए टैंकों का भी एक ऑर्डर प्लेस किया गया है। मतलब एक तरफ जहां पे भारत ऑलरेडी मजबूत है तो वहीं पे और भी भारत को मजबूत किया जा रहा है, जबकि भविष्य के अगर प्लान को देखा जाए तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत इससे भी कई अधिक संख्या में टैंकों को खरीदने का इरादा रखता है, जिनमें फ्यूचर मेन बैटल Tank से शुरू करके लाइट वेट के हाई ऑल्टीट्यूड में ऑपरेट करने वाले Tank तक शामिल है। दूसरी तरफ अगर भारत के सामने Pakistan का तुलना किया जाए तो एक तरफ जहां पे भारत बड़े टैंकों का निर्माण और बड़े टैंकों को अपने बेड़े में शामिल कर रहा है तो वहीं पे Pakistan एकमात्र चाइनीज टैंकों के ऊपर रिलाय है और Pakistan टैंकों को खरीदने से अधिक अपने पुराने टैंकों को अपग्रेड करना चाहता है। Pakistan के अगर बेड़े को देखा जाए तो पाकिस्तानी बेड़े में चाइनीज ओरिजिन और यूक्रेनियन ओरिजिन कुछ Tank है, जिनमें Pakistan के सबसे ताकतवर Tank है टी एटी यू डी, जो कि बेसिकली एक यूक्रेनियन ओरिजिन Tank है, जिसमें थर्मल साइड गन सिस्टम भी है और इस Tank को दुनिया के कुछ बेहतरीन टैंकों में भी गिना जा सकता है। पर इसके अलावा अगर Pakistan के मॉडर्नाइज टैंकों को देखा जाए जिनमें एम बी टी टू थाउजेंड को Pakistan काउंट करता है, लेकिन ये एक चाइनीज प्रोडक्ट है जो चाइना के द्वारा एक्सपोर्ट मार्केट के लिए बनाया गया था और फिलहाल चाइना इसे Pakistan को चिपका रहा है। इन सभी चीजों के अलावा अगर Pakistan के बेड़े के अन्य टैंकों को देखा जाए तो इसमें टाइप 85 ए पी टू जैसे Tank है जो कि एक पुराने Tank है, जबकि इसके अलावा चाइनीज मेड कई तरीके के पुराने जनरेशन के Tank है जो कि एक तरीके से फिलहाल मॉडर्न टैंकों का सामना करने का क्षमता भी नहीं रखता। दोस्तों भारत के T ninety tank जहां पे Pakistan का नींद उड़ाया रखा है तो वहीं पे Pakistan जानता है कि उसके पास चाहे टी एटी यू डी हो या फिर एम बी टी टू थाउजेंड हो, ये भारत के T ninety टैंकों का सामना नहीं कर सकता। इस वजह से Pakistan को एक आधुनिक Tank का आवश्यकता था और Pakistan रशिया से T ninety जैसे टैंकों को भी खरीदना चाहता था। पर दोस्तों Pakistan को रशिया से Tank खरीदने में कोई सफलता नहीं मिला और आखिरकार Pakistan को फिर से एक बार चाइना के ही द्वार पे जाना पड़ा। रिपोर्ट में बताया जाता है कि Pakistan के द्वारा चाइना के सामने हाथ फैला के कुछ वी टी फोर टैंकों को हासिल किया गया और Pakistan एक्सपेक्ट कर रहा है कि ये जो वी टी फोर Tank है ये एम बी टी टू थाउजेंड के जैसे दो एम दर्जे का Tank ना हो, बल्कि इसमें चाइना के लिए बनाया हुआ हाई एंड कैनन का इस्तेमाल किया गया हो। मतलब दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि चाइना अपने लिए जिन टैंकों का निर्माण करता है या फिर जिन हथियारों का निर्माण करता है उससे काफी कम दर्जे के हथियारों को चाइना के द्वारा एक्सपोर्ट मार्केट में उतारा जाता है। Pakistan एक्सपेक्ट कर रहा है कि वी टी फोर टैंकों में चाइना के टाइप नाइन्टी नाइन ए टैंकों में इस्तेमाल होने वाले कैनन का इस्तेमाल हो ताकि ये Pakistan की आवश्यकताओं को पूरा कर सके या फिर भारत के Tank के सामने थोड़ी समय के लिए टिक सके।
वी टी फोर टैंकों को लेकर Pakistan ये भी एक्सपेक्ट कर रहा है कि इसमें खाली अत्याधुनिक गन नहीं बल्कि एक एक्सप्लोजिव रिएक्टिव आर्मर भी हो और इम्प्रूव्ड कॉम्पोजिट आर्मर भी हो। Pakistan इसमें थर्ड जनरेशन के थर्मल इमेजिंग और फायर कंट्रोल सिस्टम भी चाहता है और साथ ही साथ चाइनीज़ बेड़े के लिए बनाया गया एडवांस वेपन और पावरफुल चाइनीज़ इंजन भी चाहता है। पर दोस्तों, अब सवाल यह है कि कितना हद तक चाइना Pakistan को इस तरीके के इक्विपमेंट देगा। अब तक के चाइना और Pakistan के अगर रिलेशनशिप को देखा जाए तो चाइना Pakistan को कई तरीके के हथियारों को दे चुका है, लेकिन हथियारों को मिलने से पहले या हथियारों को मिलने के दरमियान जिस तरीके के उत्साह होता है, हथियार पहुँचने के बाद वो उत्साह उतने जल्द ही ठंडा पड़ जाता है। एग्ज़ाम्पल के रूप में चाइना के जंग फाइटरों को ही देख ले, जिसे लेके Pakistan कई साल तक तो उछल कूद किया, लेकिन आखिरकार Pakistan को उसका फल भी भुगतना पड़ रहा है। इवन इसके अलावा अगर हाल ही के चाइनीज़ ड्रोनों को ही देख ले, जिसे लेके Pakistan के द्वारा ऐसा उछल कूद किया गया था कि Pakistan को चाइनीज़ ड्रोन नहीं बल्कि कोई स्पेसक्राफ्ट मिल गया हो, लेकिन आखिरकार ये पता चल रहा है कि चाइना के ये ड्रोन सर्विस के अभाव में और खराब से खराब तरीन इक्विपमेंटों के इस्तेमाल करने के कारण Pakistan में ग्राउंडेड पड़ा हुआ है। पर दोस्तों, एक बार हम मान भी लेते हैं कि चाइना के द्वारा Pakistan को अपने खुद के स्टैंडर्ड के बी टी फोर टैंकों को सप्लाई किया जाए, पर क्या अन्य देशों से हथियारों को हासिल करके Pakistan भारत का मुकाबला करने का क्षमता रखता है? दोस्तों, अगर देखा जाए तो भारत भी रशिया से टैंकों को परचेस कर रहा है, पर भारत खाली परचेस करने पे ही अपना फोकस नहीं रखा है, बल्कि अपना खुद का इंडिजीनियस Tank का भी निर्माण कर चुका है, चाहे वो अर्जुन मार्क वन हो या फिर मार्क वन ए हो। जबकि दूसरी तरफ़ अगर Pakistan के इतिहास को देखा जाए तो Pakistan अब तक चाइना से टैंकों के स्पेयर पार्ट्स को लेकर अपने देश में असेंबल ही किया है। असेंबली के बाद को अगर भारत के साथ कंपेयर किया जाए तो भारत ऑलरेडी टी सेवेंटी टू और टी नाइनटी टैंकों को भारत में ही निर्माण कर रहा है। इवन भारत खाली असेंबल नहीं कर रहा है, बल्कि इन टैंकों के मेजर कॉम्पोनेंटों को भी भारत में निर्माण कर रहा है। दूसरी तरफ़ ये भी खबर है कि भारत अपने भविष्य के टैंकों के निर्माण भी कर रहा है और संभावित हल्के वज़न के टैंकों के साथ साथ भारी वज़न के या फिर मेन बैटल टैंकों को भी भारत जल्द से जल्द अपने बेड़े के लिए निर्माण कर ले। दोस्तों, अब चलिए दोनों देशों के Tank के फ्लीट के बारे में जानते हैं। दोस्तों, भारत और Pakistan के टैंकों के अगर कंपेरिजन हो रहा है तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि Pakistan के द्वारा किस किस तरीके के टैंकों का इस्तेमाल किया जाता है। बेसिकली Pakistan के पास पाँच अलग अलग टाइप के Tank है और रिपोर्ट के मुताबिक Pakistan के पास कुल मिला के पंद्रह या उससे थोड़ा अधिक Tank है। Pakistan के बेड़े के सबसे ताकतवर Tank है टी एटी यूडी, जो कि सोवियत ओरिजिन Tank है, लेकिन इसे Pakistan के द्वारा यूक्रेन से खरीदा गया था। टी एटी यूडी असल में एक थर्ड जनरेशन के Tank है और रिपोर्ट के मुताबिक Pakistani Army के पास ऐसा करीबन 300 के आसपास Tank है, जबकि टी एटी यूडी के बाद नाम आता है al khalid tank मतलब एम बी टी टू का। रिपोर्ट के मुताबिक Pakistani Army के बेड़े के पास ऐसे करीबन 300 के आसपास Tank है, जो कि बेसिकली एक चाइनीज़ ओरिजिन Tank है, लेकिन Pakistan इसे अपने देश में असेंबल कर रहा है। दोस्तों, al khalid टैंकों को भी अगर देखा जाए तो ये भी एक थर्ड जनरेशन के Tank है, लेकिन इसे असल में 1990 के दशक में निर्माण किया गया था, लेकिन Pakistan इसे साल 2002 में ही हासिल कर पाया। al khalid के बाद अगर पाकिस्तानी बेड़े के अन्य टैंकों को देखा जाए तो यहाँ पे वी टी फोर का नाम आता है, जिसे कि एम बी टी भी कहा जाता है। और दोस्तों, ये टोटली चाइनीज़ Tank है और इसका कोई असेंबल या फिर मैन्युफैक्चरिंग कुछ भी Pakistan में नहीं हो रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक Pakistan के पास ऐसा तीस Tank है और ये एक मॉडर्नाइज थर्ड जनरेशन के Tank है। दोस्तों, इसके अलावा Pakistan के बेड़े में बाकी जितने भी Tank है वो सभी पुराने हैं। एग्ज़ाम्पल के रूप में टाइप 85 एपी टैंकों को ही देख ले जो कि चाइनीज़ ओरिजिन है और Pakistan के पास 300 के संख्या में है। यह असल में 80 के दशक में चाइना के द्वारा निर्माण तो किया गया था, लेकिन सोवियत टी फिफ्टी टैंकों का ही चाइनीज़ कॉपी है। जबकि दूसरे तरफ़ अल टैंकों को अगर देखा जाए, जो कि सबसे अधिक संख्या मतलब 600 के संख्या में Pakistan में इस्तेमाल हो रहा है तो ये भी चाइनीज़ टाइप 59 Tank है, जिसे 2004 से Pakistan इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन यह असल में सोवियत यूनियन के द्वारा द्वितीय विश्व युद्ध के बाद बनाया हुआ टी फिफ्टी फोर ए टैंकों का ही चाइनीज़ कॉपी है। दोस्तों, दूसरी तरफ़ अगर इंडिया के Tank की क्षमताओं को देखा जाए तो Pakistan के 1530 Tank के जवाब में भारत के पास साढ़े चार हज़ार से भी अधिक मतलब करीबन तीन गुना Tank है। भारत के द्वारा टोटल तीन तरीके के टैंकों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिनमें स्वदेशी अर्जुन, रशियन T90 और सोवियत जमाने में बनाया हुआ टी सेवेंटी टू जैसे Tank है। दोस्तों, यहाँ पे स्वदेशी अर्जुन को अगर देखा जाए तो ये एक मॉडर्नाइज थर्ड जनरेशन के Tank है। रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन आर्मी के पास फ़िलहाल 124 अर्जुन मार्क वन एमबीटी है, जबकि 118 मार्क वन ए टैंकों का ऑर्डर इंडिया के द्वारा दिया गया है। इसके अलावा रिपोर्ट में बताया जाता है कि इंडिया ऐसा करीबन साढ़े तीन हज़ार फ्यूचरिस्टिक Tank को भी अपने बेड़े में शामिल करना चाहता है। अर्जुन टैंकों के बाद अगर T90 टैंकों को देखा जाए तो भारत के पास दो हज़ार छिहत्तर T90 टैंकों के अलग अलग वेरिएंट है, जो कि एक थर्ड जनरेशन के Tank है। और दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि इसके जो वेरिएंट भारत के द्वारा भी इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि T90 S M या फिर T90 विश्व, ये मॉडर्नाइज थर्ड जनरेशन के Tank है। और रशिया के आधुनिक फोर्थ जनरेशन के टी फोर्टीन आर्माता के बाद T90 Tank ही सबसे ताकतवर Tank है। T90 के बाद अगर भारत के बेड़े को देखा जाए तो भारत के पास सबसे अधिक संख्या में टी सेवेंटी टू Tank है। भारत के पास करीबन 2414 सोवियत यूनियन के तरफ़ से निर्माण किया हुआ टी सेवेंटी टू Tank है, जिसे भारत द्वारा अपग्रेड करके एडवांस अजय मार्क वन और मार्क टू स्टैंडर्ड में तब्दील किया गया है। भारत के जो टी सेवेंटी टू Tank है, ये भी सेकेंड जनरेशन के Tank है, लेकिन दोस्तों अगर चाइनीज़ टाइप 85 या फिर अल जरार जैसे टैंकों को देखा जाए, इवन अल खलीद जैसे टैंकों को भी देखा जाए तो उससे भी भारत के ये T seventy two Ajay mark one और मार्क टू Tank अधिक बेहतर है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।